हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में ब्रोकली की एक बहुत ही सिंपल सी सब्जी हम लेकर के आए हैं, Stir Fry Broccoli। बहुत जल्दी बनती है, बहुत आसानी से, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनती है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। उसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ की ब्रोकली ली है, टुकड़ों में काट करके धुल करके रखा है। साथ में मैंने कुछ गोभी के पीसेस भी लिए हुए हैं, एक गाजर भी है, उसको भी धुल के काट के रखा है। दस बारह लहसुन की कलियाँ हैं, उन उसको चॉप करके लिया हुआ है। और एक प्याज बड़ा सा था, एक टमाटर को काटा हुआ है और ये तीन चार हरी मिर्चें हैं, मैं साबुत ही ले रही हूँ, आप चाहें तो इनको काट के ले सकते हैं। और तड़के में मैं बस जीरा और तेज़पत्ता डाल रही हूँ, आप चाहें तो सूखी मिर्चें, दालचीनी भी ऐड कर सकते हैं। तो आप इसे या तो butter में भी बना सकते हैं या ऑयल में बना सकते हैं। पैन में हम ऑयल गरम करेंगे और तेल गरम होने पे जो भी तड़के का सामान है, जीरा तेज़पत्ता ऐड कर दिया है। और फिर उस जीरा ब्राउन हो गया है तो डालेंगे प्याज, हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को मैंने थोड़ा चीरा लगा दिया था बीच में। और फिर ब्रोकली ऐड कर देंगे। मैंने ब्रोकली कच्ची ही ली है, आप चाहें तो ब्रोकली स्टीम करके भी यूज़ कर सकते हैं। सारी सब्जियां स्टीम करके यूज़ कर सकते हैं। और इसको मीडियम या हाई हीट पे हमें एक मिनट के लिए फ्राई कर लेना है।
फिर गोभी है, गाजर है और Garlic है, वो भी डाल देंगे। आप कोई और सब्ज़ी ऐड करना सकते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। इसको बढ़िया से मिक्स कर देंगे, salt भी डाल देंगे।
बीच बीच में चलाएंगे और तीन चार मिनट तक, जब तक कि थोड़ी ये सॉफ्ट ना हो जाए, हमें इसे पका लेना है। तीन मिनट के लिए मैंने इसको रख दिया था और टमाटर नहीं ऐड किया था तो टमाटर भी मैंने ऐड कर दिया है। तो कुछ मसाले हम डालेंगे, तो बहुत बेसिक मसाले मैं डाल रही हूँ, बस दो मसाले डालूँगी, लाल मिर्चें और काली मिर्चें दरदरी कुटी हुई। और बढ़िया से मसालों को मिक्स कर लेंगे। और अभी थोड़ी सी ज़्यादा क्रंची है तो थोड़ा सा इसको डेढ़ मिनट के लिए और कुक होने के लिए रख दिया है। तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो गई है, खाने लायक, सर्व करने लायक हो गई है। लेकिन अगर आप और ज़्यादा सॉफ्ट पसंद करते हैं, जैसे मैंने, मुझे और सॉफ्ट करना है, तो मैं इसको डेढ़ मिनट के लिए मीडियम हीट पे और ढक करके इसको पका लूँगी। फिर उसके बाद हम इसे निकालेंगे।
अब हमारी सब्ज़ी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। चूँकि मैंने ऑयल में कुकिंग की थी तो मैं थोड़ा सा butter इस स्टेज पे ऐड करूँगी। और ये butter थोड़ा हार्ड हो गया है, जब मेल्ट हो जाए, मिल जाए बढ़िया से, तब तक हम इसे चला करके कुक करेंगे। आप चाहें तो स्टार्टिंग में ही पूरी सब्ज़ी ही butter में ही कुक कर सकते हैं। और flavour के लिए मैं थोड़ा सा इसमें सोया की पत्तियाँ डाल रही हूँ। आप चाहें तो पार्सली भी ऐड कर सकते हैं। और बढ़िया से इनको भी मिक्स कर लेंगे और गैस बंद करके अब इसको हम सर्विंग डिश में निकाल लेंगे। तो ये हमारी कलरफुल हेल्दी सब्ज़ी बनके तैयार है। ट्राई ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। Thank you for watching. Garnishing के लिए आप धनिया पत्ती यूज़ कर सकते हैं, सोया यूज़ कर सकते हैं, कसूरी मेथी यूज़ कर सकते हैं, पार्सली यूज़ कर सकते हैं।